रंग बिरंगी कलरफुल मठरी। आज मैं आप सबके लिए ऑर्गेनिक रंग यूज़ करते हुए एक कुरकुरी मठरी लेकर आई हूँ, जिसे आप महीने भर स्टोर कर सकते हैं। और ये इतनी खस्ता बनी है कि आपको बिलीव नहीं होगा कि आपने घर पर इसे बनाया है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक बर्तन में एक कप, जो कि करीब 125 ग्राम मैदा है, ले लेंगे और साथ ही में हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और आधा चम्मच ही हम इसमें अजवाइन के दाने डालेंगे। यदि आप यहाँ कसूरी मेथी डालना चाहते हैं तो उसे भी क्रश करके डाल सकते हैं। अब दो टेबलस्पून यानी कि 30 एमएल के करीब हम यहाँ घी डालेंगे। आप तेल का भी यूज़ कर सकते हैं, पर घी डालने से ज़्यादा खस्ता बनती है और साथ ही इसे आप महीने, दो महीने, तीन महीने तक स्टोर करेंगे तो उसमें कोई भी स्मेल नहीं आती है और इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। इसे हम हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे तो इस तरह से हमारा ये मिक्सचर हो जाना चाहिए कि हाथ में लेते ही एक इसका शेप होल्ड कर ले। अब हम यहाँ पर इसमें धीरे धीरे पानी डालेंगे और इसका सख्त आटा लगा लेंगे। जी हाँ, इसका आटा जितना सख्त लगाएंगे उतना ही अच्छा हमारा मठरी का में करारापन आएगा। तो इसलिए पानी धीरे धीरे ही डालें और इस तरह से इसे एकदम हम अच्छे से गूंद लेंगे। तो आप देख सकते हैं थोड़ा आटा हमारा क्रम्बली है। इसे हम इस तरह से ही गूंद के थोड़ी देर रखेंगे तो ये थोड़ी देर में चिकना हो जाएगा। तो इस तरह से इसका एक बॉल बना दें और इसे हम ढककर साइड में रख देंगे। अब हम यहाँ पे कलरफुल बॉल्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बीटरूट का रस लिया है, जिसे मैंने कद्दूकस करके बीटरूट को और इसका पानी निकाल लिया है। और साथ ही मैंने पालक को गर्म पानी में 10 मिनट के लिए भिगो के रख दिया था, बाद में पानी छान लिया और उसे मैंने पीस लिया है। तो इस तरह से हमारे पास दोनों का पेस्ट तैयार हो चुका है। अब सेम बर्तन में हम एक कप मैदा लेंगे, जो कि ग्राम में 125 ग्राम है। आधा चम्मच नमक डालेंगे और आधा चम्मच ही हम इसमें अजवाइन डालेंगे। तो और इसमें हम मोयन के लिए दो चम्मच घी डालेंगे, जो कि करीब 30 एम एल है। तो आप इस तरह से एकदम परफेक्ट मेजरमेंट लेंगे तो आपकी मठरी बहुत ही खस्ता बनेगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जब भी आप इस तरह से मठरी बनाएं, यदि आप घी या वनस्पति घी का यूज़ करेंगे तो ये बहुत ही अच्छी मठरी बनकर आती है। अब मैं इस डो को मैं यहाँ पर ये बीटरूट के रस से गूंदूंगी तो इस तरह से बहुत ही अच्छा हमारा इस मठरी का कलर आएगा। फ्रेंड्स, मैं ऑलरेडी एक वीडियो दे चुकी हूँ, लेकिन उसमें मैंने फूड कलर का यूज़ किया था। आज मैं आपको यहाँ पे ऑर्गेनिक कलर से ये मठरी बनाना बता रही हूँ कि जो कि सेहत के लिए बहुत ही हेल्दी है, टेस्टी है और इसको एक बार आप बना के खाएंगे तो आप बिलीव नहीं करेंगे कि आपने बनाई है और देखने में तो खूबसूरत बनेगी ही। तो इस तरह से हमारा ये आटा भी गूंद चुका है और आप देख सकते हैं आटा कितना टाइट है। तो अब इसे भी हम इस तरह से एक बॉल का शेप देंगे और इसे भी ढककर साइड में रख देंगे। अब सेम बर्तन में वापस हम वन कप मैदा लेंगे। अब हम यहाँ पर ग्रीन कलर का डो लगाएंगे। इसमें भी आधा चम्मच नमक डालें, साथ ही में आधा चम्मच हम यहाँ पे अजवाइन डालेंगे और दो चम्मच हम यहाँ पर घी डालेंगे। तो ये एक चम्मच मेरी फिफ्टीन एमएल की है तो दो चम्मच मिलके ये थर्टी एमएल मेरे यहाँ पर घी हो गया है। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पर वाइट, रेड और ग्रीन कलर का डो लगा लेंगे ताकि हमारी यहाँ पे कलरफुल मठरी बने। तो इस तरह से मैंने हर आटे को बराबर मेजरमेंट के साथ लिया है। सभी चीज़ें मैं इसमें सामान डाली हैं और इसमें मैंने यहाँ पर ये पालक का पेस्ट डाल के इसे अच्छे से गूंद लिया है। तो इस तरह से ध्यान रखें धीरे धीरे ही इसमें जो भी आप लिक्विड डालें आटा गूंदने के टाइम कम कम डालें, ज़रूरत पड़ने पे आप यहाँ पानी डाल सकते हैं, पर कोशिश करें कि आप पूरा इसे पेस्ट से ही गूंधें। तो मैंने यहाँ पे किसी भी तरह का पानी का यूज़ नहीं किया है, पेस्ट से मेरे अच्छे से गूंद गया है और ये आटा भी लग गया है। इसे भी हम इस तरह से बोल में रख देंगे और तीनों तरह के आटे को इसमें रख कर हम इसे सॉफ्ट होने के लिए करीब 10 मिनट के लिए रख देंगे। ऐसा करने से आटा थोड़ा चिकना हो जाएगा और इसे बेलना भी इजी हो जाएगा। तो इसे ढककर इस तरह से रेस्ट करने के लिए ज़रूर रखें। तब तक हम स्लरी बना लेते हैं। तो मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून घी ले रही हूँ। इस समय आप तेल का इस्तेमाल ना करें, आपको यहाँ पे घी ही लेना पड़ेगा। मोयन में आप तेल ले सकते हैं। साथ ही दो टेबलस्पून हम मैदा लेंगे और इसकी गाढ़ी स्लरी बना लेंगे। यदि आप यहाँ पे कॉर्नफ्लावर लेना चाहते हैं तो वह भी ले सकते हैं। इस तरह से गाढ़ी स्लरी बनाकर हम तैयार कर लेंगे। ये हम परतों के बीच में लगाएंगे, जिससे हमारी मठरी में एक और लेवल ऊपर बढ़ जाएगा, बहुत ही बढ़िया बनेगी। दस मिनट हो चुके हैं, डो हमारे काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं। देखिए अब ये अच्छे से इन्हें गूंधा जा रहा है, तो इसे वापस से हम गूंधेंगे ज़रूर ताकि ये थोड़ा चिकना हो जाए। आटा तो हमारा टाइट है ही, लेकिन इसे चिकना करना ज़रूरी है, तो जितना कोशिश हो सके तो चिकना कर लीजिए। इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए, उसके बाद में इनके बॉल्स बना लेंगे। तो इस तरह से बॉल्स को बनाकर हम इन्हें रोल करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर इसकी पतली से पतली शीट बनाकर तैयार करनी है। तो जितना कोशिश हो उतना आप इसे पतला बेलेंगे तो अच्छी हमारी मठरी बनकर आएगी। तो मैं यहाँ पे ये पतला वाला बेलन ले रही हूँ, इससे काफ़ी अच्छा प्रेशर बन लगता है और बहुत ही अच्छी हमारी ये जो डिस्क है बनकर आएगी। तो मैं यहाँ पर जो कोशिश कर रही हूँ कि एक ओवल शेप की मेरे को एक यहाँ पे ये रोटी सी मिल सके ताकि हमारे जो साइड्स हैं वो ज़्यादा वेस्ट ना हो और हमें ज़्यादा से ज़्यादा पीसेस परफेक्ट मिलें। तो इस तरह से मैंने इसे बेल दिया है और इसे हम इस तरह से बेलने के बाद में साइड में रख देंगे। तो मैंने यहाँ पर ये दो बॉल्स बनाए थे, तो दूसरी भी मेरी ये बेल चुकी है। और जब आप इसे साइड में रखेंगे तो एक प्लेट पर रखते जाएं, ये चिपकेगी नहीं क्योंकि हमने मोयन काफ़ी अच्छा दिया है, लेकिन इसे आप ढक कर रखें ताकि इसके ऊपर पपड़ी ना आने पाए। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें। सेम इसी तरह से हम यहाँ पर बीटरूट का जो डो है उससे भी दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, पहले चिकना करेंगे, बाद में डिवाइड करेंगे इसे और इसे भी रोल कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही सिंपल तरीका है। इस तरह से आप घर पर बहुत ही इनोवेटिव तरीके से मठरी बना सकते हैं। छोटे बड़ों को, गेस्ट को बहुत पसंद आती है। तो इंग्रेडिएंट्स वही सेम है, बस थोड़ा सा हमने इसमें चेंज किया है ताकि नई और कलरफुल मठरी हम देखने में और खाने में बहुत ही अच्छी लगे। इसे भी हम इस तरह से ही बेल लेंगे। तो देखिए डो काफ़ी हार्ड है, मुझे काफ़ी प्रेशर देना पड़ रहा है।
तो मठरी का जब भी आटा लगाएँ, इसी तरह का आटा लगाएँ। मैं घर में बहुत ज़्यादा मठरी बनाती हूँ, तरह तरह की मठरी बनाती हूँ के रखती हूँ टी टाइम स्नैक्स के लिए, एकदम परफेक्ट रहती है। गेस्ट आते हैं तो इन्हें यदि आप चाय के साथ सर्व करेंगे तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं कोशिश करती हूँ कि हमेशा अलग अलग तरह की मठरी बनाऊँ। तो इसे भी मैंने यहाँ पे बेल लिया है और साथ ही में मैं यहाँ पर सेकेंड वाली मैंने जो बीटरूट की पूड़ी वो भी बेल के रख ली। अब हम ग्रीन डो को भी इसी तरह से चिकना करेंगे, उसके बाद में हम इसे दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो ग्रीन डो जो हम लगाएंगे तो ध्यान रखें इसमें थोड़ा नमक कम डालें, क्योंकि पालक में भी थोड़ा सॉल्टीनेस होता है। तो और इस तरह से हम इसे भी दो पार्ट्स में डिवाइड करके पतला पतला बेल लेंगे। तो कुल मिलाकर हमारे पास में यहाँ पर छः जो रोटी है मिलकर मिलेगी हमें, दो ग्रीन, दो वाइट, दो रेड। तो इस तरह से हमें यहाँ पर ये डो बनाकर इस तरह से पतली पतली चपातियाँ बनाकर तैयार कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, इसे बनाना थोड़ा सा टाइम टेकिंग है, लेकिन एक साथ आपको ढेर सारी मठरी बनकर तैयार हो जाएगी। और स्टार्टिंग में बस टाइम लगेगा, बाद में आप जब इसके हम इसे शेप देंगे तो आप वहाँ पर अपनी फैमिली फ्रेंड्स किसी मेंबर की हेल्प ले सकते हैं। तो इस तरह से मेरी सभी ये रोटियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे असेंबल करेंगे। इसके लिए पहले मैंने यहाँ पे रेड कलर की बीटरूट वाली डिस्क ली है, इसे नीचे रख दें और एक चम्मच के करीब हम यहाँ पे स्लरी यहाँ पे स्प्रेड कर देंगे। आप चाहें तो स्लरी को पहले पांच पार्ट्स में डिवाइड कर दें, क्योंकि हमें टॉप लेयर पे नहीं लगाना है, ताकि सब डिस्क पर अच्छे से हमारी ये स्लरी स्प्रेड हो सके। स्पेशली बीच पे ज़रूर लगाएं, क्योंकि साइड्स थोड़े से हमारे निकल जाएंगे, तो इसे अच्छे से करें। और आप देखिए छोटी बड़ी डिस्क है हमारी यहाँ पर, तो इसे थोड़ा स्ट्रेच करते हुए इक्वल करने की कोशिश करें ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पीसेस मिल सकें। और इसे भी हम सेम इसी तरह से स्लरी से कवर कर लेंगे। ध्यान रखें मोयन में आप तेल का यूज़ कर सकते हैं, प्लस स्लरी के टाइम आपको घी का ही यूज़ करना पड़ेगा। तो अब मैंने वाइट के ऊपर ये ग्रीन वाली रख दी है और सेम वापस हम इस तरह से स्लरी लगाएंगे और इस प्रोसेस को रिपीट करेंगे। तो पूरे प्रोसेस को हम दो बार रिपीट करेंगे तो यहाँ पर हमें पूरी छः लेयर्स मिल जाएंगी। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को ध्यान से देखिए, थोड़ा सा लंबा वीडियो है, पर मैंने आपको यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर तरीके से और प्रॉपर प्रोसेस दिखाया है कि किस तरह से एक बिगिनर जो कि कभी कभी किचन में जाते हैं या फिर और इस तरह से स्पेशल बनाना चाहते हैं तो वे भी इसे आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे छः लेयर्स लगा ली हैं। अब हम यहाँ पर इसे ऊपर कुछ नहीं लगाएंगे, हल्का सा बेलन से हम इसे बेल लेंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। थोड़ी मोटी भी हो चुकी है तो हमें इसे बेलना ज़रूरी है, पर ध्यान रखें प्रेशर बहुत ज़्यादा ना दें, नहीं तो जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तो इनकी जो अंदर की कलियां हैं जो हम पड़ते हैं वे खिलकर नहीं आएंगी। तो इसलिए इससे मैंने हल्का सा प्रेशर देते हुए बेल दिया है। अब आप इसकी लेयर्स देख सकते हैं। अब इसकी जो अनइवन साइड्स हैं उन्हें हम रिमूव कर देंगे। तो इन्हें इस तरह से तेज ती, तीखे चाकू से रिमूव करें।
ध्यान रखें इस समय आप तीखा चाकू लें ताकि इसकी साइड्स अच्छे से रिमूव हो और हमें एकदम परफेक्ट लेयर्स मिले जो कि कलरफुल भी होंगी और जितनी परफेक्ट ये क्लीन कट होंगी उतनी ही अच्छी ये खिल कर आएंगी। तो ये साइड वाले जो पार्ट देख रहे हैं जिससे आप लोग को लग रहा है कि ये वेस्ट हो गया है, जी नहीं है, हम इसे बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। इससे भी मैं आपको मठरी की शेप्स बनाकर बताऊंगी। तो इस तरह से देखिए कितना कलरफुल लग रहा है, अभी से ही खूबसूरत लग रहा है। अभी तो इसमें हमें शेप देना बाकी है। अब मैं इसके एक एक इंच के इक्वल पीसेस, स्क्वायर पीसेस कर लूँगी। तो इस तरह से आप देख रहे हैं मैं एकदम शार्प चाकू लिया है ताकि एकदम परफेक्ट हमारे पास पीसेस मिलें और इसकी साइड्स एकदम क्लीन होनी चाहिए, इस बात को आप ज़रूर ध्यान रखें। जिस तरह से कि हम पफ पेस्ट्रीज़ बनाते हैं, पफ पेस्ट्रीज़ का आटा भी इसी तरह से हमें एकदम क्लीन कट करना होता है ताकि लेयर्स खिल कर आएँ। तो सेम वही प्रोसेस यहाँ पर हम यूज़ करेंगे। तो देखिए कितनी बढ़िया हमारी ये पीसेस बनकर आए हैं, बहुत ही प्यारे और टेम्पटिंग लग रहे हैं। अभी हमने जो ये पीसेस बना लिए हैं इन्हें एक प्लेट में रख दें और इन्हें कवर करके रखें ताकि इनके ऊपर क्रस्ट ना जमे। अब हमने एक पीस लिया है, इसे हम एक इस तरह से कट करेंगे कि दो ट्रायंगल्स हमें मिल जाएं और इस तरह से हम हल्का सा हाथों से नीचे वाले पार्ट को हल्का सा प्रेस करेंगे और इसे थोड़ा सा चौड़ा कर लेंगे और साइड में हम पानी लगाएंगे नीचे की तरफ और दोनों कॉर्नर को इस तरह से उंगली एक बीच में रखते हुए इसे रोल कर देंगे और दोनों साइड्स को चिपका देंगे, जिस तरह से कि ये एक मोमो का शेप भी होता है। और इस तरह से दोनों को स्टिक कर दें। ध्यान रखें ये खुलने ना पाए फ्राई होने के टाइम, तो हल्का सा प्रेशर दें, लेकिन ऊपर के जो हमारे जो लेयर्स हैं उन्हें टच ना करें ताकि वे लेयर्स ख़राब ना हो। तो इस तरह से हम सभी मठरी को बनाकर तैयार कर लेंगे। है ना इनोवेटिव और एकदम सुंदर सा आइडिया और सिंपल भी है बनाना। इस तरह से कर, जब भी आप करना हो तो आप बैठ जाइए, टीवी सीरियल देखते जाइए और इसे बनाते जाइए। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पर हाँ थोड़ा सा टाइम टेकिंग तो है ही। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे सारे पीसेस बनाकर तैयार कर लिए हैं। इन सबको बनाने में मुझे करीब पंद्रह मिनट लगे हैं। तो इस तरह से देखिए ये ढेर सारी मठरियाँ मुझे बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। बची हुई को आप पहले ढककर रख दें ताकि इन पर क्रस्ट ना आए। अब मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल गरम करने चढ़ा दिया है। तो फ्रेंड्स जब भी आप इस तरह की फ्राइंग करें जिन्हें हमें crispy करना है तो आप मोटे तले की कढ़ाई लें। ये मेरी स्टील की कढ़ाई बहुत मोटे तले की है और इसमें डीप फ्राइंग बहुत अच्छी होती है। अब हमने यहाँ पे तेल को लो फ्लेम पे ही गर्म किया था और लो फ्लेम पर ही हम इसे इसमें फ्राई करेंगे। तो ध्यान रखें जब भी इस तरह की डीप फ्राइंग चीज़ें करनी है, जैसे कचौरी, समोसा और ये मठरी, आप लो जो ऑयल है उसे लो फ्लेम पर गर्म करें। ये छोटे छोटे से टिप्स हैं। ऐसा करने से यदि आप मठरी बनाएंगे तो परफेक्ट बनेगी और वे ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करती है। तो आप पूरा प्रोसेस ध्यान से देखिए। देखिए मैंने इसे लो फ्लेम पे फ्राई किया है और इनकी परतें कितनी खूबसूरत निकल कर आई हैं। इन्हें बहुत ज़्यादा टच ना करें और छोटी चम्मच से ही आप इन्हें हिलाएं ताकि इनकी परतें ख़राब ना हो।
इस तरह से हम इन्हें crispy होने तक फ्राई कर लेंगे। करीब सात से आठ मिनट इस बैच को लगते हैं फ्राई होने में। और एक साथ आप खूब सारी डालें, क्योंकि ज़्यादा डालने पर इनमें इवन सिकाई होती है। तो बहुत ही बढ़िया सिक चुकी है और इन्हें अब हम बाहर निकाल लेंगे। इस तरह से आप देखिए इन्हें बाहर निकाल कर हम एक प्लेट में रख देंगे। हमारी मठरी बनकर एकदम परफेक्टली तैयार हो चुकी है। इन्हें एकदम ठंडा कर लें। उसके बाद आप देखिए कितनी खूबसूरत मठरी हमारी बनकर आई है और जो साइड्स बचे थे उस तरह से मैंने इन्हें रोल कर दिया और इन्हें भी फ्राई कर लिया और बहुत ही खस्ता बनी है। मैं इसका एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी दे चुकी हूँ, यदि आप बोलेंगे तो मैं इसका लिंक दे दूँगी। तो इस तरह से देखिए मेरी ये मठरी बनकर तैयार है, बहुत ही खस्ता बनी है, यकीन मानिए और इसे ज़रूर बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.